आप जानते हैं भारत उस समय शांती के लिए प्रयास कर रहा था बदले में पाकिस्तान ने फिर एक बार अपना और विश्वासी चहरा दिखाया लेकिन सत्य के सामने असत्य वर आतं की हार हुई साथ्यों पाकिस्तान ने अतीत में जितने भी दुष्प्रयास किये उसे मुह की खानी पड़ी है लेकिन पाकिस्तान ने अपने इतिहास से कुछ नहीं सिखा है वो आतंगबाद के सहारे प्रोक्षी वार के सहारे अपने आपको प्रासंगीक बनाए रखने का प्रयास कर रहा है लेकिन आज जब मैं उस जगह से बोल रहा हूं जहां आतंग के आखाओं को मेरी आवाज सीधे सुनाई पड़ रही है मैं आतंगबाद के इन सरप्रस्तों को कहना चाहता हूं कि उनके नापाग मन सुभे कभी काम्याब नहीं होंगे आतंगबाद को हमारे जावाज पूरी ताकत से कुछलेंगे दुश्मन को मुहतोड जवाब दिया जाएगा साथियों लगदाखो या फिर जम्मु किश्वीर विकास के सामने आ रही हर चुनोती को भारत परास्त करके ही रहेगा प्लूड़ से छुनोती कुछंगे नहीं होंगे परास्त झाल झाल